Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी को प्लांट्स में और पत्तियों में लीफ माइनर्स की वजह से क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती है और लीफ माइनर्स आपके प्लांट्स को किस तरह नुकसान पहुंचाते हैं उनके बारे में आपको बताऊंगी। पहले तो आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि आपके प्लांट में लीफ माइनर का अटैक हुआ है ये आप कैसे पहचानें। तो आप देख सकते हैं इस पूरे प्लांट पर लीफ माइनर्स का काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में अटैक हुआ है। जितने भी ये इस पर डॉट्स और टनल्स आपको दिखाई दे रही हैं, जो टेढ़े मेढ़े रास्ते बन गए हैं इसमें सफ़ेद धारियों की तरह, तो इन ये लीफ माइनर्स का अटैक्स होता है। ये ज़्यादातर वेजिटेबल वाले प्लांट्स में होते हैं, पर मेरे ये इस वाले गुलदाउदी के पौधे में भी हुए हैं। इसमें दो चार बार फ्लावरिंग हो चुकी थी, उसके बाद अचानक से इसमें लीफ माइनर्स के सभी पत्तियां लीफ माइनर्स की वजह से ख़राब हो गई हैं। टमाटो का अगर आप प्लांट उगाते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा इसी का अटैक होता है। तो आप इन्हें पहचान लें कि किस तरीके का होता है। इस तरीके की ये पत्तियों पर जो आपको दिखाई दे रही है सफ़ेद सफ़ेद लाइनें इस तरह से हो जाती हैं और पत्तियों का जो है वो ख़राब होने लगती हैं अंदर से और धीरे धीरे ये आपके पूरे प्लांट को ख़राब कर देते हैं। तो जो लीफ माइनर्स होते हैं वो ब्लैक फ्लाइज होती हैं। ये कई तरीके के होते हैं, कई डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, पर इनका जो टाइप और लुक्स होता है वो सिमिलर होता है प्लांट को डैमेज करने का जो इनका होता है। सभी लीफ माइनर्स जितने भी होते हैं वो सभी जो है प्लांट की पत्तियों पर सबसे पहले अटैक करते हैं। प्लांट की जितनी लीव्स हैं वो सब ख़राब होने लगती है, उसके बाद वो धीरे धीरे मिट्टी में जाते हैं, देन वो आपके पूरे प्लांट की हेल्थ और लुक दोनों को ख़राब कर देते हैं। फ्लाइज जो होती हैं वो डायरेक्टली आप, आपके प्लांट को ख़राब नहीं करती है, बल्कि उसका जो लावा होता है, फ्लाइज का लावा जो होता है वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो आपको इस तरीके की येलो टेढ़े मेढ़े रास्ते अगर दिखाई दे अपनी पत्तियों पर तो समझ लीजिए अब आपको कुछ करना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ आपका पूरा प्लांट है वो ख़राब हो जाएगा। तो मैं आपको लीफ माइनर की जो लाइफ साइकिल होती है उसके बारे में समझाऊंगी। आपको देखिए जैसे ये इसके एग्स है, नेक्स्ट लार्वा प्रिपेयर्ड होता है, देन उससे प्यूपा निकलता है, देन अडल्ट फ्लाइज निकलती है। तो प्रोसेस इसी तरह इनका चलता है। तो जो मैटेड फीमेल फ्लाइज होती हैं वो अपने निडल से, उनके जो निडल होती है उनके द्वारा वो ढाई सौ से ज़्यादा निडल से वो पत्तियों में छेद करके उस लीफ के एपिडर्मिस में जो है सारे एग्स को छोड़ देती हैं।
जितने भी डिपॉजिट एग्स होते हैं वो सरफेस पर एक स्पॉट, लीफ की सरफेस पर स्पॉट के रूप में हमें दिखाई देते हैं, पर वो बहुत छोटे होते हैं तो हम उन्हें इग्नोर कर देते हैं। With in ten days hatching larva जो है टनल क्रिएट करने लग जाते हैं और वो पत्तियों के टिश्यूज़ को जो है खाने लग जाते हैं अंदर से। और ये हमें तब दिखता है तब वो एक बड़ी सी सफ़ेद सी या येलो कलर की लाइन, वेवी लाइन है जो क्रिएट होने लगती है टनल्स के रूप में, वो लीफ की पूरी सरफेस पर वो क्रिएट होने लग जाती है। ये जितने भी लावा क्रिएट होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट्स में एग से प्रिपेयर होते हैं, तो ये आपकी लीव्स को बहुत जल्दी से डैमेज शुरू कर देते हैं। बहुत जल्दी से ये लीव्स के सारे टिश्यूज़ को जो खाने लग जाते हैं। देन दो से तीन हफ्तों में ये पूरे मिच्योर हो जाते हैं लावा एंड प्यूपेट के लिए रेडी हो जाते हैं। और उसके बाद ये सॉइल में अंदर लीव्स के में से निकल कर सॉइल में अंदर गिरते हैं। उसके बाद सॉइल में दो तीन इंच का होल करके छेद बनाने के बाद सॉइल के अंदर चले जाते हैं और वहाँ पर प्यूपेट तैयार होते हैं। फिर जब वो अडल्ट हो जाते हैं पंद्रह बीस दिन में, उसके बाद वो अडल्ट फ्लाइज बन जाती हैं। तो इस तरह से जो ये लीफ माइनर्स होते हैं वो पहले आपकी पत्तियाँ ख़राब कर देते हैं, इससे उसके प्लांट की पूरी हेल्थ ख़राब हो जाती है। देन वो उसी प्लांट की सॉइल में अंदर जाते हैं और उसको डैमेज करना शुरू कर देते हैं। तो अंदर जितनी भी रूट्स या वो होती है उन्हें वो खाते हैं और बाद में आपका पूरा प्लांट है वो पूरा डैमेज हो जाता है। तो इसका बेस्ट सॉल्यूशन यही है, जब भी आप जिस भी लीफ पर ये देखें टनल्स क्रिएट हुए कि लीफ माइनर ने इन्हें डैमेज किया है, आप उन्हीं सब उन सभी पत्तियों को पेड़ से अलग कर दें, क्योंकि यही सॉल्यूशन है। इसी के द्वारा हम जितने भी लावा और या एग्स उस फ्लाई ने इन पत्तियों पे दिए थे हम उन्हें हटा सकते हैं ताकि ये नेक्स्ट सॉइल में ना जाए। तो इसके लिए मैं सभी पत्तियाँ इस पे जिस पे भी टनल क्रिएट हुए हुए मुझे दिख रहे हैं, जिसमें भी जितने इन सब में लावा है, तो मैं उन सभी पत्तियों को हटा रही हूँ ताकि बाद में मेरे प्लांट को सेव किया जा सके। इन सभी पत्तियों को आप ठीक से हटा दें। उसके बाद अपने प्ला इन इनको ठीक से डिस्ट्रॉय करें ताकि किसी दूसरे प्लांट में इनका इफ़ेक्ट ना हो। आप देख सकते हैं कैसे इस तरह इसमें जो है लावा येलो येलो स्पॉट के रूप में हमें दिखाई दे रहा है। इन पत्तियों को मैं डिस्ट्रॉय कर दूंगी। एंड इसके सॉल्यूशन सिर्फ दो ही सॉल्यूशन है कि आप इनकी पत्तियों को डिस्ट्रॉय कर दें और आप या दूसरा आप एक स्प्रे ट्राई कर सकते हैं। मार्केट में लीफ माइनर्स के लिए एक पेस्टिसाइड स्प्रे आता है जो लीव्स पे हमें स्प्रे करना है। अगर आपके आसपास शॉप पर अवेलेबल हो तो आप उसे ज़रूर लेकर आएँ और उसका इन पर स्प्रे करें, पर वो काफ़ी देर तक में इफ़ेक्ट करेगा क्योंकि पत्तियों के अंदर है लावा, उसे मरने के उसको हमें डेड करने के लिए काफ़ी वक्त लगेगा और कई बार स्प्रे करना पड़ेगा। तो बेस्ट सॉल्यूशन है कि आप पत्तियों को हटा दें जितनी भी इन्फेक्टेड पत्तियां हैं।
ताकि वो आगे आपके प्लांट को ख़राब ना करे और आपका प्लांट खूबसूरत बना रहे, क्योंकि पत्तियाँ बिल्कुल खरा ख़राब होने लग जाती हैं तो प्लांट की हेल्थ पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है, प्लस प्लांट ब्यूटीफुल भी नज़र नहीं आता है। नेक्स्ट आप एक और काम कर सकते हैं कि इसके जो लावा अगर कुछ मिट्टी में चले गए हैं तो उसके लिए आप नीम ऑयल का मिट्टी में पानी के साथ नीम ऑयल दे सकते हैं, ताकि जो मिट्टी में जो भी इन्फेक्शन होगा वो धीरे धीरे क्योर, वो धीरे धीरे सही होने लगेगा। तो आप एक तो नीम ऑयल का इस पर स्प्रे कर सकते हैं, प्लस मिट्टी में पानी के साथ नीम ऑयल का आप दे सकते हैं, और दूसरा पत्तियाँ हटा दें, और तीसरा आप इस पर पेस्टिसाइड का छिड़काव करें, जिससे कि प्लांट धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। पर जितनी भी पुरानी पत्तियाँ वो फिर से सही नहीं होंगी, पर नई जो लीव्स आ रही है वो सही होंगी। तो बेस्ट है कि आप पुरानी पत्तियाँ तो जितनी भी ख़राब हुई हैं वो इस तरह से डिस्ट्रॉय कर दें। फ्रेंड्स, लीफ माइनर्स का ज़्यादातर जैसे मैंने पहले बताया था, वेजिटेबल जो प्लांट्स हम लगाते हैं उन पे सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है। तो जब भी आप उसमें सॉइल प्रिपेयर्ड करें तो उसमें पेस्टिसाइड का ज़रूर यूज़ करें, प्लस नीम ऑयल भी ज़रूर यूज़ करें उसके लिए, ताकि कोई आगे इन्फेक्शन ना हो। और टाइम टाइम पे नीम ऑयल का उस पर छिड़काव करते रहें ताकि आपके जितने भी vegetables हैं वो हेल्दी ग्रोथ करें। तो फ्रेंड्स, बस यही थी लीफ माइनर्स के बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बताई है, उसका अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपका प्लांट हमेशा हेल्दी बना रहेगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। एंड मेरा एक और चैनल है उसे आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी। Thank you so much.